हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल Agri Kranti में। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे top twenty IMP question weed management. Weed management से जितने पैटर्न में क्वेश्चन पूछा जाता है तो उस पैटर्न को डिस्कस करने की कोशिश किया गया है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखती रहेगा। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you. तो सबसे पहले क्वेश्चन है दोस्तों कि खरपतवार का राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? भोपाल, जबलपुर, पुणे, नई दिल्ली। तो इसका आंसर आ जाएगा जबलपुर में, ठीक है। और इसका स्थापना जो हुआ था 1989 में हुआ था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों कि बायो हर्बिसाइड कौन सा है? प्रथम बायो हर्बिसाइड कौन सा है? डिवाइन, बायोपोलेरिस और लासो, बायोमल। तो इसका आंसर आ जाएगा ए, डिवाइन, ठीक है। डिवाइन जो है फर्स्ट बायो हर्बिसाइड है और ये जो फंगस का लिक्विड सस्पेंशन होता है और फंगस का नाम है फाइटोफ्थोरा फाल्मिओरा और ये जो वीड होता है उसमें रूट रॉट डिसीज करता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि सोयाबीन की फसल में खरपतवार नियंत्रण हेतु कौन सा खरपतनाशी का प्रयोग करते हैं? Two four D, alachlor, simazine, propanil. तो इसका आंसर आ जाएगा बी, एलाक्लोर। एलाक्लोर और मेट्राबुजिन का सोयाबीन में खरपतवार नाशी का उपयोग करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि निम्न में से कौन सा प्रथम खरपतवार नाशी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा खरपतवार नाशी है? तो इसका आंसर आ जाएगा डी, टू फोर डी को प्रथम हर्बिसाइड माना जाता है, ठीक है। और इसका श्रेय जाता है मार्थ और मिचेल को, जिन्होंने उन्नीस सौ चवालीस में, और ये यूएसए के थे, और सबसे पहले भारत में इसका उपयोग उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कौन सा खरपतवार का उपयोग सांप के काटने में मेडिसिन के रूप में करते हैं? Leucas aspera, Calotropis procera, Argemone mexicana, Phyllanthus niruri. तो इसका आंसर आ जाएगा ए, जो ल्यूकस एस्पेरा है उसका उपयोग सांप के काटने में करते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा ऑप्शन है कैलोट्रॉपिक प्रोसेरा, तो इसका उपयोग जो गैस्ट्रिक हो गया या पेन में है उपयोग करते हैं। आर्जीमोन मैक्सिकाना का जो स्किन डिसऑर्डर है उसमें उपयोग किया जाता है और फाइलेंथस जो नीनूरी है इसका उपयोग जॉन्डिस पीलिया में मेडिसिन के रूप में उपयोग किया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों कि प्रथम बायोलॉजिकल कंट्रोल खरपतवार कौन सा है, ठीक है। मतलब बायो बायोलॉजिकल मेथड्स के द्वारा कौन से खरपतवार को पहले कंट्रोल किया गया था? Parthenium, Lantana camara, Amaranthus, Cynodon dactylon. तो इसका आंसर आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा बी, लेंटेना कैमरा, ठीक है। इसका आंसर आ जाएगा बी, लेंटेना कैमरा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में खरपतवार द्वारा कृषि में वार्षिक हानि कितना होता है? तैंतीस परसेंट, बीस परसेंट, छब्बीस परसेंट, ट्वेंटी वन परसेंट। तो इसका आंसर आ जाएगा ए, तैंतीस परसेंट। और बीस परसेंट जो होता है वो कीड़ों इंसेक्ट के द्वारा होता है, छब्बीस परसेंट डिसीज बीमारियों के द्वारा होता है और इक्कीस परसेंट जो होता है वो अदर के द्वारा होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि सर्वाधिक हर्बिसाइड का उपयोग किस फसल में किया जाता है? कपास, गन्ना, धान, चाय। तो इसका आंसर आ जाएगा चाय, ठीक है। चाय और कॉफ़ी में ज़्यादा हर्बिसाइड का उपयोग किया जाता है। वही पेस्टिसाइड का बात करें तो कपास में किया जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा एग्जॉटिक वीट है? एग्जॉटिक वीट मीन्स मतलब ऐसे वीट जो हमारे देश में नहीं पाए जाते हैं, जो विदेश से आए हैं। तो इसका ऑप्शन है पार्थेनियम, आर्जीमोन मैक्सिकाना, लेंटना कैमरा और डी उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर आ जाएगा डी उपयुक्त सभी। पार्थेनियम जो है यूएसए से आया था, लेंटेना कैमरा श्रीलंका से आया था, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एक किस्म में दूसरे किस्म का उग जाना कहलाता है, वास्तविक खरपतवार, संबंधित खरपतवार, अवांछनीय खरपतवार। तो इसका आंसर आ जाएगा अवांछनीय खरपतवार। जैसे कि गेहूँ के जो कल्याण सोना है उस वैरायटी है, उसमें अगर सोनालिका वैरायटी उग जाता है तो ये क्या कहलाएगा, अवांछनीय खरपतवार कहलाता है। संबंधित खरपतवार ऐसे जैसे जौ के खेत में सरसों का उग जाना, ये क्या कहलाता है, संबंधित खरपतवार कहलाता है। और वास्तविक खरपतवार यही जो है जो सबसे ज़्यादा नुकसान करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बरसीम का प्रमुख खरपतवार कौन सा है, कासनी, गेहूसा, सावा, कांस। तो इसका आंसर आ जाएगा ए कासनी। कासनी जो है बरसीम का प्रमुख खरपतवार है, गेहूसा गेहूँ का है और सावा धान का है और कांस गन्ना का है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों कि ग्लाइफोसेट हर्बिसाइड का व्यापारिक नाम है, उसका ट्रेड नेम क्या है? तो इसका आंसर है राउंड अप। राउंड अप जो है ग्लाइफोसेट का ग्लाइफोसेट हर्बिसाइड का ट्रेड नेम है और जो लासो है वो एलाक्लोर का है और प्लांट गार्ड जो है वो टू फोर डी का है और लीडर सल्फोसल्फान का है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि सीमाजीन हर्बिसाइड का आ, किस ग्रुप का खरपतवार है? सीमाजीन हर्बिसाइड जो है वो किस ग्रुप का खरपतवार है? Aliphatic, phenoxy acid, triazines, amide. तो इसका आंसर आ जाएगा सी ट्राइएजिन्स। सीमाजीन हो गया, एट्राजीन जितना जीन वाला है वो ट्राइएजिन्स के अंतर्गत आते हैं, फिनॉक्सिक एसिड के अंतर्गत टू फोर डी आता है और एमाइड के अंतर्गत जितने भी क्लोर होते हैं जैसे एला क्लोर, ब्यूटा क्लोर वो आते हैं और एलिफेटिक के अंतर्गत आता है डेलेफोन, टीसीए ये आते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जाइगोग्रामा बाइकोराटा किसके नियंत्रण के लिए प्रयोग में किया जाता है? जाइगोग्रामा बाइकोराटा एक बीटल है, तो इसका किसको कंट्रोल के लिए करते हैं? Parthenium, Lantana camara, Saccharum spontaneum, Phalaris minor. तो इसका आंसर आ जाएगा B lantana, sorry A parthenium, गाजर घास के लिए इसका उपयोग करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नींद में से कौन सा सिलेक्टिव हर्बिसाइड है? सिलेक्टिव हर्बिसाइड मतलब प्लांट और जो वीड रहता है उसमें से सिर्फ वीड को ही मारता है, ठीक है, तो उसको कहते हैं सिलेक्टिव हर्बिसाइड। तो ऑप्शन है एट्राजीन, पैराक्वेट, डाइक्वेट, ग्लाइफोसेट। तो इसका आंसर आ जाएगा ए एट्राजीन, ठीक है, और बाकी जो है वो नॉन सिलेक्टिव हर्बिसाइड है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि चरोटा का बॉटनिकल नेम है, ठीक है, चरोटा का बॉटनिकल नेम है एविना फतुआ, Opuntia delanei, Cassia tora, Achyranthes aspera. तो इसका जो आंसर है वो है सी कैसियोटोरा। ये ये चरोटा का बॉटनिकल नेम है। और जो एविना फतवा है वो जंगली जई का है और ओपोंटिया डेलनाई ये है नागफली का और एचेरीरेंथस एस्पेरा ये जो है ये चिरचिटा का है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है तना छेदक का होस्ट वीड है, ठीक है। तना छेदक मतलब स्टेम बोरर का होस्ट वीड कौन सा है? बथुआ, हजार दाना, सावा, सत्यानाशी। तो इसका आंसर आ जाएगा सी सावा, ठीक है। और याद रखना ग्राम जो कैटरपिलर है उसका होस्ट वीड है बथुआ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है खरीफ में उगने वाले खरपतवार है, ए बथुआ, कांस, कृष्णनील, दुधी। तो इसका आंसर आ जाएगा डी दुधी, ठीक है। यूफोर्बिया हिटा बोलते हैं और बाकी जो है वो रबी का क्रॉप है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है तंबाकू का प्रमुख खरपतवार है, ठीक है। तंबाकू का कौन सा प्र, मतलब प्रमुख खरपतवार है? कुस्कुटा, लोरेंथस, ओरेबेंची, स्ट्राइगा, ठीक है। तो तंबाकू का जो प्रमुख खरपतवार है ओरे ओरेबेंची, ओरेबेंची जो है जो सोलेनेसी फैमिली को है, जैसे टमाटर हो गया, मिर्च हो गया, आलू हो गया, उसका प्रमुख खरपतवार है, ठीक है। कुस्कुटा जो है ये रिचका का प्रमुख खरपतवार है। लोरेंथस जो प्लांटेशन क्रॉप होते हैं जैसे मैंगो, उसका। स्ट्राइगा जो है सोरघम, शुगर केन इनका है, ठीक है। और याद रखिएगा कि जो कुस्कुटा और लोरेंथस है वो स्टेम पैरासाइट है और कुस्कुटा जो है टोटल स्टेम पैरासाइट है और लोरेंथस जो है स्टेम सेमी स्टेम पैरासाइट है। और ओरेनबेंची और जो स्ट्राइगा है वो रूट पैरासाइट है। ओरेनबेंची जो है टोटल रूट पैरासाइट है और स्ट्राइगा जो है total sorry semi root root parasite है, ठीक है। इसको आप क्लोज करके याद रख सकते हो, ठीक है। क्या करके क्लोज, ये जो है स्टेम पैरासाइट है और ये जो है जो है रूट पैरासाइट है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि खरपतवार की कितनी स्पीसीज फसलों को सीरियस डैमेज करते हैं, ठीक है। खरपतवार की कितनी स्पीसीज सीरियस डैमेज करते हैं, तो ऑप्शन इसका, इससे पहले ये बता देता हूँ कि जो वर्ल्ड में वीड का तीस हज़ार स्पीसीज लिस्टेड है, ठीक है। वो <clears throat> उसमें से अट्ठारह हज़ार जो है वो सीरियस डैमेज करते हैं और जो डी है वो अट्ठा मतलब अट्ठारह जो मात्र है वो मोस्ट मतलब मोस्ट डैमेज करते हैं सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि सीरियस डैमेज, तो इसका आंसर आ जाएगा बी, ठीक है, अट्ठारह हज़ार बी, सॉरी इसका आंसर आ जाएगा बी, अट्ठारह हज़ार, ठीक है। और अट्ठारह जो है वो मोस्ट सीरियस डैमेज करते हैं, ठीक है। और एक चीज़ और याद रखिएगा कि आ, कौन सा वीड है जो सबसे ज़्यादा देशों में पाया जाता है, तो याद रखिएगा मोथा साइप्रस रोटेंडस जो है वो बयानवे देशों में, नाइन्टी टू देशों में पाया जाता है। उसके बाद सावा आता है, ये एटी मतलब अस्सी देशों में पाया जाता है, ठीक है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को करें लाइक और चैनल को करें सब्सक्राइब, और आप कमेंट में सजेस्ट भी कर सकते हो कि नेक्स्ट जो IMP question है वो कौन से टॉपिक में होना चाहिए, ठीक है। तो thank you, thank you for watching.